हालो इस्टूदेंट्स इन लास्ट वीडियो वी श्टूजिट अबाट दा जेंडर्ड एसेस्टू प्रपर्पर्टी यानि संपत्थी पर इस तिरी पुरुशों के अधिकार यानि पिता की मित्यू के बाद जो भी संपत्थी है उसको जो पुत्रों में बराबर बाट दिया जाना चाहिए यानि की बड़े बेचे को कुछ अधिक हिस्ता दिया जाना चाहिए इट वाज मेंशन्ड एकॉरिंग टू मनस्थी वाल दाटास वियर डिप्राइट आफ डैट जबकि लड़कियों को उसे वन्चित रखा जाता था बट देवे फ्रेट टो केप दियर इस्तिधन लेकिन म वो फ्रेट इंग and no one could claim about that इस्तिधन के विषय में कोई भी उनके दावा ने कर सकता था Even her husband could not claim about that यहनि उसका पती भी उसके बारे में उसे दिबाद ने कर सकता था What was इस्तिधन? इस्तिधन was all that type and that gifts and money which were given to that lady at her marriage occasion And that was inherited to her children और वो इस्तिधन जोए उस पत्नी मलब महिला के बाद उसके बच्चों का हुआ करता था So now our next point is 4.2 and that is वर्ना and assist to property वर्ना and assist to property यानि वर्ड और संपत्ति के अधिका Let us start about it. पीटा, according to the Brahminical test According to the Brahminical test, another criterion apart from gender हमने कर जो जेंडर वाली बार पुछे पड़ी थे ना जेंडर एस्स तो प्रापर्टी यानि संपत्ति पर जो है इस्ति प्रोशों के रिखा तो भी यहां पे जेंडर से अलग चलिए यानि अपार्ट फॉम जेंडर फॉर रेगुल एस्स तो वेल्ड वास वर्ण यानि की उस जेंडर के अलावा जो है एक और आधार था वो था वर्ण or you you know it very well that according to Dham Sutra and Dham Shastra there were four types of Vainas in the society and those were divided as first was Brahmanas who were at the highest position second was Chhtriyas third was Vashyas and the fourth group was Sudras and there were some occupations which were decided for every categories of Vainas such as Brahmanas Chhatriyas and Vashyas they were given some definite occupations while Sudras were given only the servitude for three upper categories hyanita Brahmanas Chhatriyas वेशों के लिए सबके लिए व्योषाय था ब्रामनों के लिए जए ब्रामनों के लिए जए सेक्रिफाइस करना वेद्न वेद्न तो इस्टेडी वेद्स to give and take the gifts while the chatriya's occupation was to study weights to protect the subject to give the gifts to bramdas and to take the gifts from lower classes while we see as we decided to work as agriculture pastoralism trading etc while sudras we are given only the servitude of upper three castes you need so do you get it in tino vargo ki sewa karna hi kaam diya kings are almost invariably depicted as wealthy ये जो kings होते थे ना जो शक्षवी से भिलांग करते थे ये तो हमेशा राजा मलब राजा जो धनी दिखाए गया है according to the text जो भी हमारे text मिले हैं उनकी अनुसार राजा तो धनी वह करते थे रिष्ट यानिकी ब्रावणास we are also generally shown to be rich ये वर्ग भी जो है धनी दिखाए गया है बट वियर सम्पोटेशनल टेपिक्शन आफ दा वर ब्राम्रास तू लेकिन बटा कुछ निर्धन ब्राम्रों का भी चितर किया गया है इन दूस टेक्ष्ट उन पुस्तकों विजे कुछ ब्राम्रों को निर्धन भी द सुधाय गया है बहुत इन दिखाय गया है ईन दो एक्जाम्र में भी टेक्षिश्न रॉस विच्ट गार्वटर हूप तो यहां पे यह बात गिंग व्यां भी जाही नहीं बाच रही है तो क्या हूई थे बेट रंब अट धन लेवेल रेवन आश धम ब्रामनी का ब्राम्र वीव ऑफ सोसाइटी वस कौन्डिफाइट इन दा धम्सुत्राज एंड धम्सास्त्राज दा अधर टेजिशन डेवलेप्ट क्रिटेक्स अब दा वर्णा ओडर करने कमतले विटा एक अस्तर पर जहां समाज के ब्रामरी दिश्टकोनों को धम्सुत्र और धम्सास्त में दा में टिक वस बुद्धिस्ट टेदिशन उसमें जो बुद्धिस्ट जो टेडिशन थी उसने जो है यह अलोचना प्रस्तूत की और अक्रणिग्टों बुद्धिस्ट टेस्ट्वल रिकॉर्ट there were differences in the society there were differences in the society and according to Buddhist traditions those Buddhists rejected the idea of the claims to status on the basis of birth यानि कि जन्म के आधार पर कोई ब्रामण में जन दे रहा है कोई शक्त्री में तो जन्म के आधार पर उसका स्टेटस जो है माना जाए कि ही बिलॉंग टू अपर कास्ट इसे उन्होंने डिनाई कर दिया समझे बिटा एकॉर्डिंग टू दा बुदिश्ट दे रिजेक्टे दा आइडिया अफ लेंस तो इस्टेस ऑन दा बेसिस आफ बर्थ यहनि बॉद्धों ने जन्म के अधार पर सामाजिक प्रतिष्ठा को अस्विका करिया दे डिना इट समझे बिटा एंड बिसाइड इट यहनि कि उन्होंने इसको भी न तो प्राकितिक माना और नहीं इसे इस्थाई माना करने का मतलब यह है कि यह आपका जो सोसल स्टेटस है देट इस नोट नेट इन्फलेक्सिबल यहनि आप किसी भी वर्ड में जन्मली हैं तो आप अपना स्टेटस बदल सकते हैं आपके पास संपत्ती नियंतर का आपके पास है वह आपकी छमते एफिसेंसी है देन यूट अचीव दा हाइस्ट पोजिक्शन इन दा सोसाइटी आप समाज भी जो हाइस्ट पोजिक्शन एचीव कर सकते हैं चीबटा तो बुद्धिश्ट एडिक्शन के नुसार यह बात जाए कि किसी ने किसी वर्ग में जन ले लिया तो उसे अच्छे स्टेट्स का माना जाएगा और यदि शुद्र में जन ले लिया तो उसे लोवेश्ट माना जागा इस बत कुने इंकार कर दिया और यह भी का कि यह चीज़ें जो जन के अधात हैं वो नेच्टोल नहीं है और इन्फ्लेक्सिबिल भी नहीं है यानि वो प्राक्रितिक भी नहीं है और अस्थाई भी नहीं है एनिवन वो केन एफर्ट में अचीव पैनी स्टेटस इन दर सोसाइटी जो कोई भी प्रयात्मे करें वो समाज में अपनी प्रतिष्ठा अप इमेज बना सकता है इसका मतले विड़ा एक वेहकलपिक सामाजिक सोसल सामाजिक सिनेरियो रूप रेखा इनी स्ट्रक्चर शेरिंग वेल्द यहने की संपत्ति में भागी दारी तो इसके हिंदी क्या हुई एक एल्टरनेट यहने की एक वेहकलपिक सोसल सामाजिक सिनेरियो इस्टक्चर रूप रेखा एक वेहकलपिक सामाजिक रूप रेखा किसके शेरिंग वेल्द यहने संपत्ति में भागी दारी कि लेट उस नूप वाट वस इट कर दा साउथन पार्ट ऑफ इंडिया इंफ्लुजेट अंद्रपरेश केरल एंड तमिलाडू देट ओल्डाट एरिया वस काल्ट तर्मिलक्कम यानि दक्षिड भात का जो केरल का अंद्रपरेश का और यह तमिलाडू का जो जुए उस्को मिला करके जो है उसे तमिलक्कम कहा जाता था तो विच ट्ष्म आर फांड इन तमिलक्कम इरियाज इतिशेट इट इज मेंचन इन दूस ट्वेक्ट देट इन ऑल इस एडिया विच वोस श्रेट इन तमिलककम धियाज हाट दिया विया मेंशन सम्टिंग सच आज दोस पीपोल हो वियर जन्रस means kind-hearted they were respected in the society even they may be rich or not यानि ऐसे लोग जो की समाज में दयालुता दिखाने वाले हों kind-hearted हों वद्धनी हो या गरीब हों they were respected by people उन लोगों का लोग सम्मान करते थे while those people who were so wealthy but they were as a greedy type as selfish nature those were disrespected by the people यानि तमिल अक्कम में यह बात बताई गई है कि उस पूरे एरिया में जो लोग दयालु हिद्रा के होते थे उन्हें लोग respect देते थे और जो selfish nature के होते थे उन्हें लोग disrespect करते थे हावटा दियर वोस एफेमस टेक्स्ट आफ तमिल देटिस काई तमिल्स स्वरी संगम टेष्ट जिस्ट लाइग इन आवर नौर्धर इंडिया आर कंसिड़ाइट वेड्स जैसे हमारे उत्तरी भात में वेड माने जाते है उसी तरह से जए तमिल नाजी में जो वहां का फे है अधियर इंड एट वेड में आप दो दो अधियर इंड आप दो अधियर वेड शुचल इंड वेड दो इंड दो इंड गरी नों के बीच में कुछ अन्तर होते थे यह जो जीनका संसाधनों पर अधिका था या जीन दोस पीपल वेर वेल्डी जो लोग धनी होते थे वेर एक्सपेक्टेट उनसे लोग उम्मीद करते थे कि अपनी पॉब्लिक में उनका शेयर करेंगे बीटा, ठीना, and those chief of the chiefdoms used to give something to the bad, to poets, so that they mention in their poets about the praising of those chiefs. जो chief लोग होते थे, किसी chiefdom के, यानि एजयरूलर, वो जो है कभी लोगों को कुछ न कुछ धन दिया करते थे, ताकि उनके बारे में बढ़ा चाड़ा करके कुछ बातें mention करें, चाहे ग्रान्थों में, चाहे जिस पे भी, ये लोग उनको पैसे दिया करते थे, और ये उम्म से, इन यूर पेस, नंबर 70, ये ए आशोस 13, ये इज रिकें, दा वेल्डी शुद्रा, यह नि एक ऐसा ब्यक्ति, जो शुद्र जाती का है, लेकिन, ये इस वेल्डी, वो धनी है, ता, इस स्टोरी इस बेश्ट ऑन बुद्धिश्ट इस पाली, नोन एस, मजिम निका है, म बिट्विन एक किंग नेम्द अवन्ति पुत्र, एंड एडिसाइफिल ऑफ बुद्धा, नेम्द कच्चन, यानि किया एक राजा का लड़का जिसका नामें अवन्ति पुत्र और भगवान बुद्धि के शिश्य, कंचन के बीच में, इस टाइप अश्ट कंचन, जिसमें अवन्ति पुद्धि कंचन से पूछते हैं, वाटे थाट अबाट ब्रह्मनास हो है, देट देट अबेश्ट कास्ट, एंड देट अल अदर कास्ट वेर लो, वो पूछते की, कंचन जी आप ये बताएं, कि ये ब्रावनों का ये मानना कि वो सबसे उचे हैं, क्या ये उच अपने भागवान के समतों लिमानते हैं, इस इस राइट, तो हो रिप्लाइट कंचन, से इन ये बुक, वाट इप ये शुद्रा वेर वेल्दी, वोट एनदर शुद्रा, और च्छत्रे, और ब्रह्मन, और वैश्या, इस पीक पलाइचली तु ही, यानि कंचन जी ने पू पूछा, अवन्ती पुत्र से, पूछा, एक बार पता ही मुझे, वाट इफ शुद्रा वेर वेल्दी, यहरी एक शुद्र जाती का व्यक्ति धनी होता, तो क्या होता, उट एनदर शुद्रा, और च्छत्री, और ब्रह्मन, और वैश्य, इस इस पीक पुलाइचली तु ही जा, यहरी एक शुद्रा वेल्द, और कॉर्ण, और गॉल्ड, और सिल्वर, यानि वो शुद्र व्यक्ति जो धनी है, उसके पास तमाम धन है, अनाज है, सोना है, चंदी है, यह कुट्ट हैप एजिस ओडियेंट सर्वेंट एनदर शुद्र, तो केट अप अरलियर दैन ही to go to rest later, to carry out his orders, to speak politely, कह रहा है वो अवंति पुद्र कि यह एक शुद्र के पास धन होता न, तो जो दूसरा शुद्र है, वो उसकी सेवा करता, उसके सोने से, सोने के बाद वो सोता, उसके जागने से पहले वो उच जाता, उसके तमाम आदेशों को मानता, and to speak politely, और बहु और यहां तक मैं मानता हूं कि यदि धन होता उस बैक्ती के पास न, तो जाए कोई ब्रह्मार हो या चत्री हो या वेश्य हो, वो भी उसकी आज्या को मानता, उससे जो है politely बात करता, यदि उनके कंपेर में अधिक वेल्दी है तो मैं ऐसा मानता हूं, कंचन आख्ष, इस बीइंग सो, यदि ऐसा है, और नोट इस फोर वर्नास एक्जेक्टली दा सेम, तो बताइए कि चारों वड एक समान नहीं हुए, आवंति पुत्य, कॉंसिजेट टेट, धिर वास नो देफरेंस अमंस्ट दा वर्नास, ओन दिस एकांट, तब जै आवंति पुत्य ने इ on this account, that's all weiter, thank you